Hello viewers, welcome to Haniya's kitchen. आज मैं आपको सॉफ्ट सॉफ्ट कोफ्ते कैसे बनाते हैं और इसकी जो ग्रेवी बनती है वो एकदम होटल जैसी मलाईदार बनती है। मैंने chicken kofta with red gravy भी चैनल पे अपलोड की है। दोनों तरीके से कोफ्ता करी बना के देखें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको कौन सी ग्रेवी ज़्यादा अच्छी लगी। अब चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 700 ग्राम बोनलेस चिकन को मैंने मिक्सी में पीस लिया है। चिकन एकदम पैट ड्राई होना चाहिए, बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अब चिकन में जाएगा एक टीस्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट, डेढ़ टीस्पून हरी मिर्च का पेस्ट। अगर तीखा आपको और चाहिए तो दो से तीन टीस्पून ले लीजिए। ये भुना हुआ मसाला है, हम इसे इस तरह बनाएंगे।
एक टेबलस्पून खड़ा ज़ीरा, डेढ़ टेबलस्पून खड़ी धनिया, तेज़ पत्ता, दालचीनी, फूल, जावित्री, लौंग, छोटी और बड़ी इलायची और चार से पाँच काली मिरी। इसको हम अच्छे से स्लो फ्लेम पे भुनेंगे जब तक हल्की सी खुशबू ना आ जाए।
अगर आप जल्दी में हैं और खड़ा मसाला भुनना नहीं है तो आप एक टीस्पून भुना हुआ धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर और एक टीस्पून होममेड गरम मसाला डाल सकते हैं।
जैसे ही हल्की सी खुशबू आने लगेगी आप गैस बंद कर दीजिए और मसाले को प्लेट में निकाल के हम पीस लेंगे।
अब ये मसाला जाएगा चिकन में। दो टेबलस्पून फ्रेश क्रीम, नमक स्वाद अनुसार। बाइंडिंग के लिए हम डालेंगे दो टेबलस्पून आटा या बेसन। थोड़ा बहुत भी जो भी मॉइस्चर है ये बहुत अच्छे से सोख लेगा और इससे कोफ्ते फटेंगे नहीं। दो मीडियम साइज प्याज, इसे मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। प्याज में भी बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए। अच्छे से हाथों से मसल मसल कर मिला लेंगे और बढ़िया से चिकन का डो बना लेंगे। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि चिकन में मॉइस्चर है तो आप एक टेबलस्पून आटा और डाल सकते हैं। अब इस चिकन के बैटर में हम एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। इसे ढक के हम एक घंटा फ्रिज में मैरिनेशन के लिए रख देंगे। फ्रिज में हम चिकन या मटन को मैरिनेशन के लिए क्यों रखते हैं, इसका रीज़न आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। एक घंटे बाद अब हम इस बैटर से मीडियम साइज बॉल्स बना लेंगे। देखिए आराम से बॉल्स बन रहे हैं, हाथ में बैटर चिपक भी नहीं रहा और हाथ में तेल लगाने की जरूरत भी नहीं पड़ रही। ये इसलिए होता है, एक तो डो हमारा ठंडा है, दूसरा मॉइस्चर नहीं है और तीसरा ऑलरेडी हमने इसमें थोड़ा सा तेल डाला है। इस तरह कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है। तेल मीडियम हॉट होना चाहिए। अब एक एक करके कोफ्ते हम डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। कोफ्ते को ज्यादा उलट पुलट नहीं करना। जब ऐसा लगे कि एक साइड से लाइट गोल्डन हो गया है तो फिर हम इसे पलट देंगे और जब अच्छे से लाइट गोल्डन दोनों तरफ से हो जाए तो हम कोफ्ते को निकाल लेंगे। चिकन के कोफ्ते बहुत ज़्यादा जल्दी फ्राई हो जाते हैं। छः से सात मिनट में आपके कोफ्ते पक जाएंगे।
ठंडा होते ही कोफ्ता थोड़ा सा डार्क गोल्डन हो जाता है। कोफ्ते को अब हम धुआं देंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये स्टेप है, स्किप मत करना, इससे जायका बहुत अच्छा हो जाता है। बस कोयले को गर्म करना है। थोड़ा सा तेल या फिर घी हम कोयले पे डाल देंगे। फिर इसे ढक के तीन से चार मिनट बाद ढक्कन खोलेंगे।
बस इतना धुआँ काफ़ी है कोफ्ते के लिए।
एकदम नई तरीके से ग्रेवी बनाएंगे। ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनती है। फ्लेम हम हाई रखेंगे। दो मीडियम साइज प्याज को हम हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट तक सौटे करेंगे, जब तक उसका मॉइस्चर खत्म ना हो जाए। खड़ा गरम मसाला में मैंने लिया है आठ से दस काली मिरी, दो इलायची, लौंग और जावित्री। इसे अच्छे से हम प्याज में सौटे कर लेंगे ताकि अच्छी सी खुशबू तेल में आ जाए। काजू और मगज को जब भी फ्राई करना हो तो गैस को स्लो पे कर दें ताकि इससे वो ब्राउन नहीं हो और ग्रेवी का व्हाइट कलर बरकरार रहे। दस से बारह काजू और एक टेबलस्पून मगज लेंगे, छह से सात हरी मिर्च। दो मिनट के लिए हम इसे लो फ्लेम पे सौटे करेंगे। अब गैस हम बंद कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। और ठंडा होने के बाद तीन टेबलस्पून पानी डाल के एकदम बारीक सा पेस्ट पीस लेंगे। कोफ्ता हमारा रेडी है, मसाला भी पिस गया है। अब आएगा हमारा फाइनल स्टेप। कढ़ाई में मैंने तीन टेबलस्पून तेल ले लिया है। गैस को हम मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और दो टेबलस्पून बटर डालेंगे। तेल और बटर ज़्यादा हम इसलिए लेते हैं क्योंकि काजू और प्याज का जो पेस्ट है वो पूरा तेल सोख लेता है। अब जाएगा हमारा ये पेस्ट। देखिए इस तरह एकदम बारीक होना चाहिए। अच्छे से एक मिनट तक सौटे करेंगे। काजू की ग्रेवी है, छींटा मारेगी, इसलिए हम इस ग्रेवी को स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। एक कप जितना पानी लेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। पानी से ग्रेवी कम छींटा मारेगी। नॉनवेज रेसिपी है तो लहसुन अदरक का पेस्ट पड़ता ही है। एक टीस्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट इतना सौटे करें कि बस कच्चापन दूर हो जाए। नमक स्वाद अनुसार दो टीस्पून भर के दही डालेंगे। दही को कोई भी डिश में जब भी, भी डालें तब उसे रूम टेम्परेचर पर ला के फ्लेम लो करके डालें, इससे दही आपकी फटेगी नहीं। दही को अच्छे से पकाएं, नहीं तो ग्रेवी खट्टी और कच्ची लगेगी। ग्रेवी में एक ग्लास भर के पानी डालेंगे और ढक के हम इसे पाँच मिनट तक पकने देंगे, जिससे ग्रेवी फिर से थिक हो जाएगी और मसाला अच्छे से पक जाएगा। बीच में ढक्कन हटा के ग्रेवी को एक बार चला लेना, क्योंकि काजू डाला है, पतीली में लगने लगता है। वाह, क्या मस्त तेल छोड़ा है ग्रेवी ने। अब फिर से हम डालेंगे एक ग्लास पानी, क्योंकि ग्रेवी में अब हम कोफ्ता और बाकी इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, जिससे ग्रेवी फिर से थिक हो जाएगी। पानी इतना गया है कि नमक तो डालना जरूरी है। शाही ग्रेवी बना रहे हैं तो काजू और मलाई पड़ती ही है। दो टीस्पून फ्रेश क्रीम डालेंगे। फ्लेम को मैंने स्लो पे ही रखा है। एक टेबलस्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। होटलों में जैसे व्हाइट कोफ्ता ग्रेवी मिलती है, सेम वैसे ही फ्लेवर और कलर आएगा। आखिर में एक एक करके हम कोफ्ता डाल देंगे। कोफ्ते को बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, वैसे भी ये ग्रेवी में पकने वाला है और वाइट ग्रेवी में लाइट गोल्डन कोफ्ते बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाते हैं। अब हम इसे ढक के तीन से चार मिनट तक पकने देंगे, जब तक ग्रेवी तेल ना छोड़ दे और उसका कच्चापन खत्म ना हो जाए। देखिए ऑयल कितने अच्छे से सेपरेट हो गया है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। थोड़ा सा वन बाई फोर टीस्पून शक्कर डालूंगी, बस हल्की सी स्वीट होती है ये ग्रेवी। अच्छे से मिला के हम गैस बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद ऊपर से गार्निश करेंगे फ्रेश क्रीम और हरा धनिया से। बाकी बचे हुए कोफ्ते को हम
पंद्रह दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, जब चाहे निकालें और अपने मनपसंद ग्रेवी बनाएं। चिकन के कोफ्ते हैं, देखिए माशाअल्लाह ज़रा भी टूटे नहीं हैं और इसकी ग्रेवी मलाईदार सेमी थिक होती है। Thank you for watching. Please like, share and comment. Do subscribe my channel. अल्लाह हाफिज़।